और चलिए आगे बढ़ेंगे। खबर है दिल्ली से, जहाँ मुलायम सिंह यादव की हालत बिगड़ी। मेदांता अस्पताल के ICU में भर्ती किया गया उन्हें। उनकी हालत, सपा का कहना है कि उनकी हालत स्थिर है। अखिलेश शिवपाल समेत परिवार के सदस्य मौजूद हैं। तो यूपी के पूर्व सीएम हैं मुलायम सिंह यादव, जिनकी हालत नाजुक बनी हुई है। तो मुलायम सिंह यादव का मेदांता अस्पताल में इलाज जारी है। मेदांता अस्पताल ने हेल्थ बुलेटिन जारी करने से इनकार भी कर दिया है। दिल्ली से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मुलायम सिंह यादव की हालत में कोई भी सुधार नहीं हो रहा है। मेदांता अस्पताल के ICU में उन्हें भर्ती कराया गया है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ आलोक जी जुड़ गए हैं। आलोक, मुलायम सिंह यादव की हालत गंभीर बताई जा रही है, वहीं सपा का ये कहना है कि हालत स्थिर बनी हुई है। वहीं मेदांता ने भी हेल्थ बुलेटिन जारी करने से मना कर दिया। अभी क्या कुछ अपडेट है?
देखिए, बिल्कुल मुलायम सिंह यादव की तबीयत जो है खराब है और इसीलिए वो मेदांता में एडमिट हैं और पिछले अगस्त महीने से ही वो वहां पर उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। हालांकि इससे पहले भी मुलायम सिंह यादव मेदांता जाते रहे हैं लगातार रूटीन चेकअप के लिए, लेकिन इस बार तबीयत उनकी कुछ ज़्यादा ही खराब है और इसीलिए कल अखिलेश यादव, उनकी पत्नी डिम्पल यादव और उनके बच्चे जो है वहां पहुंचे थे। साथ ही साथ प्रोफेसर रामगोपाल यादव जो राष्ट्रीय महासचिव हैं और मुलायम सिंह के भाई हैं वो भी वहां थे। इसके अलावा शिवपाल सिंह यादव गए हुए थे, धर्मेंद्र यादव गए हुए थे और इसीलिए सपा के जो कार्यकर्ता हैं पूरे उत्तर प्रदेश में, इसके अलावा जो अन्य प्रदेशों में वो सभी चिंतित हैं। साथ ही साथ तमाम जो नेता है, चाहे वो छोटा नेता हो चाहे वो बड़े स्तर के नेते नेता हो और प्रदेश स्तर के नेता हो, सभी जो है चिंतित हैं। और इसीलिए कहीं ना कहीं samajwadiparty ने एक Twitter पर एक संदेश भी छोड़ा, मैसेज भी छोड़ा कि जो है मुलायम सिंह यादव जी की यानी कि नेताजी की जो है तबीयत स्थिर है, डॉक्टर डॉक्टरों की निगरानी में उनका इलाज चल रहा है और जो भी जो है अपडेट्स होंगे वो समय समय पर दिए जाएंगे। क्योंकि मेदांता हॉस्पिटल को एक हेल्थ बुलेटिन जारी करना था, ऐसी पहले खबर आई थी कि साढ़े सात बजे करीब कल रात में जो है एक हेल्थ बुलेटिन मेदांता अस्पताल जारी करेगा, लेकिन उसको रोक दिया गया। तो डॉक्टरों ने, चूंकि अखिलेश यादव वहां पहुंचे थे, वो तकरीबन एक घंटा मेदांता अस्पताल में रहे। जो डॉक्टरों की टीम मुलायम सिंह की इलाज कर रही है, ट्रीटमेंट कर रही है, उनसे उन, उन्होंने बात की, सारी जानकारी डॉक्टरों ने जो है अखिलेश यादव को दी है। तो कहीं ना कहीं जो जानकारी सामने आई है कि इन्फेक्शन मुलायम सिंह के पूरे शरीर में फैला हुआ है और यूरिन का इन्फेक्शन ज्यादा हो गया है, उनको फीवर आ रहा है और कल रात से उनकी डायलिसिस की जा रही है।
जी
इसीलिए लोग पैनिक ना हो, क्योंकि अस्पताल में इलाज चल रहा तो जाहिर सी बात है एकदम से ज्यादा लोग samajwadiparty के कार्यकर्ताओं या नेता जब वहां पहुंचेंगे तो कहीं ना कहीं परेशानी होगी अस्पताल प्रशासन को। और मुलायम सिंह यादव चूंकि वहां भर्ती हैं, ICU में हैं, तो सब लोग वहां नहीं जा सकते।
बिल्कुल
तो इसी से बचने के लिए जो है पार्टी ने कहा कि जो भी अपडेट्स होंगे वो हम देते रहेंगे, लेकिन जानकारी जो सामने आई है कि इन्फेक्शन बहुत ज्यादा फैल चुका है और इसीलिए उनकी डायलिसिस की जा रही है। samajwadiparty के तमाम नेता दिल्ली पहुंच रहे हैं, कल भी कई लोग गए थे, लेकिन इसीलिए जो है अखिलेश यादव ने भी कहा कि जो भी जानकारी होगी वो यहाँ पर जो है कार्यकर्ताओं को, नेताओं को, सभी को जो है बता दी जाएगी कि नेताजी की हालत कैसी है। देखिए, और सबसे बड़ी बात यह है कि मुलायम सिंह एक बड़े नेता रहे हैं उत्तर प्रदेश के, खासकर जो है यादव वर्ग से वो आते हैं और ओबीसी के बड़े नेता रहे हैं।
बिल्कुल।
तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, कई बार एमएलसी रहे, कई बार विधायक रहे, लोकसभा सांसद रहे। और जब एच डी देवेगौड़ा प्रधानमंत्री हुआ करते थे भारत के, तो उस समय वो केंद्र में रक्षा मंत्री बनाए गए थे। तो कुल मिलाकर एक बड़े नेता हैं, चाहे वो प्रदेश की बात कर लें हम, चाहे वो राष्ट्रीय राजनीति में उनके तमाम नेताओं से संपर्क हैं, तमाम नेताओं से अच्छे घनिष्ठ उनके रिश्ते रहे हैं। और इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अखिलेश यादव को कल फोन किया, मुलायम सिंह का हालचाल जाना और साथ ही साथ ये भी कहा कि अगर कोई आवश्यकता हो, किसी तरह कोई जरूरत हो तो मैं यहाँ पर मौजूद हूँ।
हम्म।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जो लखनऊ से सांसद हैं, उन्होंने भी अखिलेश यादव से बात की। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी उनसे बात की। बिहार के मुख्यमंत्री ने अखिलेश यादव को फोन कर हालचाल जाना। तो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि सभी लोग चिंतित हैं, चाहे सिर्फ समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता ही नहीं उनके स्वास्थ्य को लेकर चिंतित हैं, बल्कि बल्कि अन्य पार्टियों के नेता, चाहे वो भाजपा हो, चाहे वो जो है जनता दल यूनाइटेड हो, चाहे वो अन्य पार्टियों, क्योंकि मुलायम सिंह।
जी। बिल्कुल, लगातार सभी उनकी हालचाल भी जान रहे हैं, अखिलेश यादव से फोन पर बात भी कर रहे हैं और साथ ही साथ आश्वासन भी दे रहे हैं कि किसी तरह की अगर जरूरत हो तो वो भी बताई जाए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारियों के लिए।